हेलो एंड वेलकम टू आर चैनल सोलो टेल्स और आज की हमारी मुवी है ड्रापिंग मुसॉलनी ये मुवी एक सत्यकटना पर अधारित है जिसमें सिर्फ 6 लोगों की टीम ने मिलकर एक बहुत बड़ी हाइस्ट को अंजान दिया था तो चलिए शुरू करते हैं मुवी की बे की बीच गुजरती बे हम मुवी की हीरो जैक को देखती है जैक मुसॉलनी के लोगों को अपना पासपोर्ट दिखा कर सिधा शैर के एक ठेटर हाउस के अंदर पहुचता है इस ठेटर में विटनी नाम की एक लेडी जैक का इंतजार कर रही थी विटनी कहती है तुमारा कि काम किया विटनी कहती है हाँ वे लोग रात को तुमसे डील करने आएंगे ये बात कनफर्म है तरसल जैक एक गरी बिसनसमैन था और जैक आच्छा चोरीवी गंस को गैर कानूनी तरीके से सप्लाइ करने वाला था विटनी कहती है एक बार फिर सोच लो जो तुम करने जा र विटनी वहां से चली जाती है फिर रात को जैक का क्लाइन जैक की गं का ट्रायल लेता है दरसल ये लोग पार्टीशन्स थे और इन गंस की हेल्प से मासलोनी की खिलाफ रिपॉल्ट करने वाले थे क्योंकि मासलोनी इनके देश के केमती खसानों की चोरी कर रहा था अब ज आदमी की बली भी देती तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा तबी इतने में ही जमीन में कुछ गोलियों की फाइरिंग होती है इन गोलियों को मारकस नाम के स्नाइपर ने शूट किया था मारकस असल में जैक का ही साथी है इसे देख लीडर कहता है तुमने तो कहा था कि तुम यहां अकीले काम करती हो जैक कहता है यह बंदा मेरा नया दोस्त है तब लीडर के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं बचता और लीडर जैक की तरफ एक बैक फेकता है इस बैक के अंदर कुछ पैसे थे तब भी डीलिंग करते वक्ती वहां मासलोनी की सोल्जर्स आ जा पास पहुंचते ही फाइरिंग से उन पैसो की चीतड़े उड़ जाते हैं जिससे जैक को बहुत गुसा आता है तब इच्ट का साथी मासल बाइक लेकर जैक के पास पहुंचता है और फिर यह दोनों बचकर उस एरिया से बाहर निकल आती है इसी के पैलर में हम देखती है क विटनी एक स्टेज आर्टिस थी और रेस्टरेंट में गाना गाया कर दी थी विटनी आज का शोग खतम करके वहाँ से चली जाती है वही सीन फिसे विटनी के बॉइफरेंट जैक पर शिफ्ट होता है जैक अपनी जान बचाने के लिए मासल का शुक्रियादा करता है और सामने की तरफ चला जाता है सामने एक सिक्रेट दर्वाजा था ये दर्वाजा सीधा विटनी के मेकर रूम में जाकर खुलता था इधर विटनी जैक के आती ही उससे उसकी डिलिंग के बारे में पूछती है लेकिन जैक उस बारे में बात नहीं करना जाता था इसलिए जैक विटनी को किस करने लगता है पर इतने में ही कोई आदमी उनके दरवाजे पर नौक करता है इसे देख विटनी और जैक खपरा जाती है और तबी जैक चल्दी से भाग कर फिर से अपने उसी सीक्रेट डॉर में छिप जाता है फिर जब विटनी दरवासा खोलती है तो ये आत्मी जॉर्ज नाम का सोजर था जॉर्ज को विटनी के हस्बंट एन्टोनियो ने विटनी पर नजर रखने के लिए हार किया था क्योंकि एन्टोनियो को शकता कि उसकी वाइब का किसी के साथ अफैर है इधर जॉर्ज को कमरी में कोई दूसरा आत्मी नहीं दिखता ये देखकर George Whitney को बताता है कि आपसे boss Antonio मिलना चाती है आगे Whitney अपने husband Antonio से मिलने उसके camp जाती है दरसल Antonio Missoloni के undercom करने वाला एक commander था इधर Antonio एक partition को torture कर रहा था इसके बाद Antonio अपनी wife Whitney से मिलने चला जाता है यहां Whitney के expression से हम समझ भाते हैं कि वो Antonio के साथ खुश नहीं थी इसके बाद हम Jack के दूसरे partner Jerry को देखती है Jerry इस वक्ट Jack का नकली passport बनाने में विजी था नकली passport के बतले Jerry की बस एक demand रहती थी कि Jack उसे American comic ला कर दे इस पार भी Jack काम के बतले Jerry के मेज में उसकी American comic रखता है दूसरे तरफ हम Nora नाम की एक retired actress को देखती है जो call में Antonio से बात कर रही थी असल में Nora और Antonio husband wife थी Antonio कहता है अभी मैं ministry office आया हूँ इधर मैं तुमसे बात नहीं कर सकता नुरा कहती है ठीक है फिर मैं तुमसे कल मिलती हूँ तो इस पर Antonio मान जाता है तभी Antonio के office के typing machine में एक secret coded message टाइप होता है दूसरे तरफ इस machine के typing की आवाज Marcel को machines के जरिये सुनाई दे रही थी Marcel typing की आवाज सुनकर उस आवाज के frequency का graph तयार करता है और उस graph को analyze करके वो secret code लिख लेता है लेकिए secret code होने की वज़े से इसे अभी समझना मुश्किल था इसलिए इसे समझने का काम मारसल जैरी को सौपता है इस code में CDP के बाद बहुत सारे serial number mention थी CDP लिखा देख जैरी के नजर उसके comic वाले newspaper में जाती है वो newspaper कॉरेट डिप कॉली नाम से print हुआ करती थी जो की CDP का short name था इसका मतलब वो पूरा code इस newspaper से जुड़ा हुआ है अब आगे P6 लिखा वा था जिसका मतलब उसी newspaper का page number 6 है इसके बाद बागी सारे कुछ random serial numbers थी जारी incident number के हिसाब से newspaper में छपीवी lattice को मार करता है जिससे finally ये code decode हो जाता है code को देखती ही जारी के होश ओड जाती है और जारी code लेकर Jack और मासल के पास पहुचता है इधर code का decoded version देखती ही Jack के पैरो तले जमीन खिसक जाती है और उसे इस पर विश्वास नहीं होता आगे Jack विटनी से मिलकर उसे बताता है मैंने ministry office से रिसीव हुआ एक coded message सुना उस पे मिसॉलोनी के लोग डिसकस कर रहे थी कि वे लोग यहां से बहुत जल भागने वाले हैं वो भी उन सोने के biscuits को लेकर जिसकी चोरी उन्होंने हमारे देश से पिछले 20 सालों में की थी जरह सोचो वो इटली का सारा ख़जाना लेकर अपनी देश भाग जाएंगे फिलाल वो ख़जाना इसी शहर के black zone एरिया में protected है विटनी कहती है तुम पागल हो गए हो कहीं तुम वहां डाका डालने की तो नहीं सोच रहे जैक कहता है यही एक मौका है जिसका मुझे तब से इंतजा था इस चोरी को अंजाम देने के लिए मुझे तुमारी सक जरूरत पड़ेगी प्लीस मना मत करना तो विटनी इस बारे में सोचने लगती है और तबी सीन मासल पर शिफ्ट होता है जो दूर भी से देखकर बताता है कि इस प्लैक सून एरिया में चोरी करना नामुम्किन है जरा देखो वहां पर सौ के तादात पर सोल्जर स्तैनाथ है जो हमें देखते ही भून देंगे जैक कहता है करने की कोशिश करूंगा तबी इन तीनों के उपर से साइरेन बचने की आवाज आती है दरसल उपर फाइटर प्लेंस उड़ रहे थे इनने देखकर मासल और जैरी वहां से भाग जाती है वहीं जैक को इन प्लेंस को उड़ता देख उसकी चूरी के लिए एक आइडिया आता है असल में उस टाइम दुनिया में वर्ल्ड वाट छिड़ी वी थी जिस वज़े से रोज इस तरह बंबारी होना आम बात थी आगे जैक अपने हाइस्ट का प्लैन दोनों साथियों को बताता है और कहता है हमें प्लैन के लिए बस तीनों लोगों की जरूरत पड़ेगी क्या तुम किसी ऐसे को जानती हो जो एक्स्पलोजन और प्लास्ट करने में स्पेशलिस्ट हो मासल कहता है मेरे ख्याल में एक ऐसा आदमी है उस आदमी का नम मैक्स है और एक्स्पलोजन करना उसके बाया हाथ का खेल है जैरी कहता है मैं भी एक लड़की को जानता हूँ उस लड़की का नाम सैरा है वो कब चोरी करके निकल जाती है किसी को कुछ पता नहीं चलता जैक कहता है बहुत खुब अब हमें बस एक ट्रक ड्राइवर की जरुरत है और हमारा ट्रक ड्राइवर फावरे होगा इसे जुन जहरी हैरान होकर कहता है ये वही फावरे है ना जो कार रेसिंग का चैंपिन हुआ कहता था और उसे जरीस में हराने वाला कोई दूसरा पैदा ही नहीं हुआ पर मैंने सुना है कि वो मर चुका है जैक कहता है वो मरा नहीं वो सिर्फ गुम हुआ है आगे जैक फावरे का पता लगाते पे चर्च के अंदर पहुँचता है फावरे इस चरके ड्रक्स लेकर सेट होकर सारा दिन बढ़ा रहता था जैक फावरे को कुछ ड्रक्स ओफर करता है जिसके पतले फावरे भी इनके प्लान में शामिल हो जाता है और अब इन 6 लोगों की तीम तयार हो गई थी इतली की सबसे बड़ी चूरी को अंजाम देने के लिए इसके बाद जैक अपनी टीम के पाचों मेंबर्स को अपने अड़े पलाता है लेकिन अब भी इनके ग्रूप का एक आदमी यानि मैक्स मिसिंग था तब मार्सल कहता है मैक्स को लेकर एक प्रॉब्लम हो गई है मार्सल के इतना कहते ही सीन एक चौराहे पर शिफ्ट होता है जहां किसी को फासी दी जाने वाली थी फासी में और किसी को नहीं बलकि मैक्स को लटकाय जाने वाला था क्योंकि जर्मन सोल्जर्स ने मैक्स को बाउम एक्सप्लोजन करते वे रंग यहादों पकड़ लिया था तबी हम सैरा को देखती है सैरा सोल्जर्स की तरफ बढ़कर एक सोल्जर की साइट में लटकी वी चाबी को चुपके से चुरा लेती है और आगी चाकर उस चाबी को जैक को थमा देती है इसी जगे की ठीक सामने वाली बिल्डिंग में मासल अपनी गन के साथ तैनात था और यह सबी इधर मैक्स को छुड़वाने का पूरा प्लान बना कर आये थे अब मैक्स के गले पर फासी का पंदा लटका कर उसे उसके आकरिशत बोलने का समय दिया जाता है तबी बीच में जैक जोकी एक ट्रीस्ट के हूलिये में था वो मैक्स के पास चाकर कहता है अब भी तुम्हें तेरी नहीं हुई है तुम चाहू तो अब भी सुधर सकती हो ऐसा केकर जैक मैक्स को चुपके से उसकी हतकड़ी की चावी देता है ताकि वो अपनी हतकड़ी खोल सके आगे सोल्जर्स मैक्स के नीचे से चेयर खिसका देती है जिससे मैक्स तड़पने लगता है लेकिन तभी मासल शूट करके मैक्स की रसी को तोड़ देता है वही इस तोरान जैरी एक मिरर के जर्गी थोड़ी सी रोशनी फावरे के चैरे पर फेकता है इस रोशनी को देखती ही फावरे सिगनल समझ कर अपनी गाड़ी लेकर चोहरायर के बीचों बीच पहुचता है गाड़ी आते ही जैक मैक्स को लेकर उस गाड़ी में चड़ जाता है और इस तरह से जैक की टीम मैक्स को फावसी होने से बचा लेती है वे सबी टीम मेंबर्स को जमा करने के बाद जैक इन्हे प्लान समझा कर कहता है हमारे पास इस हाइस्ट को अंजाम देनी के लिए सिर्फ पांच दिन का वक्त है वरना वेलोक्स सारा कजाना लेकर दूसरे देश भाग जाएंगे जोरी करने के लिए हमें सबसे पहले ब्लैक जोन एरिये के अंदर जाना होगा वहाँ जाने के लिए हमें पास और नकली सर्टिफिकेट चाहिए होंगे जिसका इंतिसाम जैरी कर देगा जैरी कहता है लेकिन मैं आरसाइकल स्टैम कहां से लाऊंगा वो स्टैम सिर्फ सरकारी Employees के पास Government Office में होता है तब Jack कहता है उसके तुम जिन्दा मत करो उस स्टैम का इंतिसाम मेरी Girlfriend विटनी कर देगी क्योंकि विटनी का हस्बेंट एंटोनियो भी वो स्टैम यूज करता है और एंटोनियो के ओफिस से विटनी वो स्टैम चुडा लेगी फिर हम किसी तरह एक मिलिटरी ट्रक को चोरी करेंगे मिलिटरी ट्रक सैनी को और कैथियों को ट्रांसपोर्ट करने के काम आता है फावरी उस मिलिटरी ट्रक को चला कर Black Zone एरिये में जाएगा फावरी के ट्रक में मैं और मैक्स नगली ओफिसर्स बन कर बैठे होंगे वही हमारे बाके तीन मैम्बर्स गाड़ी के निचे छिप कर हमारे इशारे का इंतजार करेंगे इसे सुन सेरा कहती है लेकिन वहाँ कई सारे सोल्जर्स तैनाथ है उनका क्या जैक कहता है जैसा कि तुम जाती हो कि हर कैम्प में एक एर रेट टावर होता है हम किसी तरह उस एर रेट टावर का सैरेन अलाम ओन कर देंगे जिसे सुनते ही सारे सैनिकों को लगेगा कि यहां बंबारी होने वाली है इसलिए सारे सारी एक साथ बंकर के तरफ भाग जाएंगे और हम उन्स सबी को वहीं बंद कर देंगे उस एर रेट टावर में गुसने का काम सिर्फ सारा ही कर सकती है सारा टावर के गार्ड्स को मार पीट कर उस टावर के अंदर चली जाएगी फाबरे कहता है फिर भी तुम्हारे पास क्या गैरेंटी कि सारे इन की आवाज सुनकर सारे सोल्जर्स अपने अपने बंकर के अंदर चले जाएंगे जैक कहता है हमारे दो साती मैक्स और जैरी जेल और बाहर के इलाकों में बॉम प्लांट कर देंगे फिर इसी बॉम के फटने की आवाज सुनकर सारे सोल्जर्स बंकर के अंदर जाने के लिए बेताब हो जाएंगे वही सही वक्त होगा हमारे पास गोल्ड वाले कमरे से सारा गोल्ड चुराने का मैक्स कहता है मैंने आज सक बहुत सारे बॉम बनाए है और मेरे एक्सपीरियन्स से हमें इस प्लान को अंजाम देने के लिए कम से कम 200 पाउंड टी एंटी की जरुरत पड़ेगी जोकि बहुत जादा होता है जैक कहता है मैंने इतना टी एंटी पार्टीशिन के लीडर आडम को बीचने के लिए एक कमरे में स्टोर किया था लेकिन तबी वहां अंटोनियो के सैनिकों ने आकस सब बरवात कर दिया मैक्स कहता है सुनने में आया है वो सारे टी एंटी किसी सेर्वलोनी नाम के आदमी के विला में रखा हुआ है और बहुत चल सेर्वलोनी अपने उस विला में पाटी देने वाला है इसे सुन जैक कहता है बहुत खूब यह हमारे परस TNT चुराने का पॉपेक्ट मौका है अगले दिन ही जैक और उसका साथी जारी वेटर के भेस में उस पार्टी को अटेंट करने जाती है वहीं इस पार्टी में फावरी और साहरा एक कबल का रूप बना कर आई थी विला के बाहर मैक्स ने पार्टी के असली वेटर को किड्नाप कर रखा था इधर मैक्स के साथ मासल एक गाड़ी के साथ अपने बाकी साथियों का विला से बाहर आने का वेट कर रहा था तबी उस पार्टी को नोरा भी अटेंट करती है असल में नोरा और मिस्टर सर्वलोनी एक दूसरे को बहुत पहले से ही जानती थी बाहर मासल छट में पार्टीशन की लेटर आडम को देखता है जो मुवी की स्टार्टिंग में ही जैक से गन खरीतने आया था पकड़े जाने के बाद आडम को सर्वलोनी के यहां नोकरी मिल गई थी और अब वो कोई पार्टीशन नहीं था इधर प्लान के अकॉर्डिंग जैक सर्वलोनी के पांस जाकर उसके उपर जान बूच कर वाइन गिरा देता है जिसपर एक्सक्यूस कहकर सर्वलोनी कोस्ट्यूम चेंज करने अपने कमरे में पहुँचता है और तबी वहां जैक आकर सर्वलोनी को गन पॉइंट में ले लीता है आगे सर्वलोनी से TNT रखनी की जगह पता करके यह चारों उस कमरे में जाती है और यहां से एक एकर के TNT के बॉक्सिस चुडा कर पीछे के दरवाजी से निकलने लगती है दूसी तरफ एडम को उसका आदमी बताता है कि मिस्टर सर्वलोनी गायब है तो इसे सुन एडम चलती से सर्वलोनी के कमरे में जाता है यहां एडम को सर्वलोनी के अलमीरा से अवाज आ दी है दरसल जैक ने सर्वलोनी के मुँ में कपड़ा फसा कर उसे उसी के अलमीरा में लॉक कर दिया था यहां एडम को समझ आ जाता है कि विला के बाहर खड़ी भी गाड़ी उसके बॉस की नहीं है इस दोरान तक जैक सारा टी एंटी गाड़ी में लोड कर चुका था लेकिन तभी एडम आकर जैक पर गन पॉइंट करता है फिस जैसे ही जैक पीछे मुडता है वैसे ही एडम जैक को यहां देख कर हैरान होता है और तभी मौके पर फावरे एडम के पीछे बोटल मार कर उसे वहीं भियोश कर देता है असल में फावरे तब से विला के अंदर मौजूद था इसके बाद ये चारों गाड़ी लेकर वहां से निकल जाती है फिर सीन विटनी पर शेट होता है जो एंटॉनिओ के ओफिस का ड्राइर खोल कर उसमें से स्टैप निकालने की कोशिश कर रही थी तभी इतने में ہी उस कमरे में अंटॉनिओ आ चाता है जिसे देख विटनी वहीं रुख जाती है एंटोनियो आफिस में विटनी को दीकर कहता है तुम यहां क्या कर रही हो विटनी कहती है मैं तुम्हें सप्राइस देने आई थी एंटोनियो कहता है वैसे मैं आज तुम्हें कुछ दिखाना चाता हूँ मेरे साथ आओ आगे एंटोनियो विटनी को अपने साथ ब्लैक सोन एरिये में ले चलता है और उसे वहां के उस कमरे में लाता है जहां इटली का सारा लोटा हुआ ख़जाना रखा वा था विटनी कहती है ये सारा ख़जाना किसका है एंटोनियो कहता है ये सब तुम्हारा हो सकता है बस तुम्हें मुझसे शादी करनी होगी मैंने सब डिसाइड कर लिया है हम दोरों वर्ल्ड वार के खतम होने से पहले ही इस देश को छोड़ कर स्विजिल लैंड चले जाएंगे हमारे साथ वहां मेरे बॉस मासलोनी और उनके कार्ट्स भी होंगे वहां हमें कोई तकलीफ नहीं होगी विटनी कहती है और तुम्हारी पिछली वाइफ नोरा का क्या एंटोनियो कहता है नोरा बच्चे नहीं चाती इसलिए मैंने तुम्हें चुना है हम दोनों साथ में एक अच्छा परिवार बसा सकती है बस तुम्हें मुझे एकसेप्ट करना होगा तो विटनी इस पर कुछ नहीं कहती अगले दिन नोरा एंटोनियो के आफिस में आती है एंटोनियो पहले से ही परेशान था कि विटनी उससे शादी के लिए मान क्यों नहीं रही है और इधर इसी आग में घीट डालने के लिए नोरा एंटोनियो को बता देती है कि विटनी के दिल में कोई और लड़का है जिससे विटनी एंटोनियो से चिप कर प्यार करती है तो इसे सुन एंटोनियो के अंदर शक के बीच पर अपनी लगती है और अगले ही दिन एंटोनियो विटनी का शुरू देखने उसके बार के अंदर जाता है इधर स्टेज के कोने में एंटोनियो जैक को देख लेता है एंटोनियो को जैक पर पहले से ही काफी शक्त था तभी इधर अचानक से विटनी गाते गाते बिहोश होकर निचे गे जाती है ये देख फॉरण ही जैक विटनी को उठाने जाता है जिसे देख अंटोनियो का गुस्सा साथवे आसमान में पहुँच जाता है और अंटोनियो जैक पर हमला करके जैक का गला दबानी लगता है यहां यह सब देखकर फावरे फिर से बोटल उठाकर उसे अंटोनियो के सर में फोर देता है फावरे को पूरा यकीन था कि अंटोनियो बिहोश हो जाएगा लेकिन एकी चाल बार-बार काम नहीं करती अंटोनियो जैक को छोड़कर फावरे पर गुसा करके उसके सर पर मारता है तभी इसी मौके का फाइदा उठाकर जैक अंटोनियो को मारकर बिहोश कर देता है यह करने के बाद जैक विटनी को उठाकर उसे वहां से ले जाता है वही फावरी भी होश में आकर वहां से निकल लेता है आगे वहां एंटोनियो का आदमी जॉज आकर एंटोनियो को होश मिलाता है एंटोनियो उठते ही कहता है मुझे जैक और उसके सबी साथियों की डेड बॉडी चाहिए अब एंटोनियो के सोल्जर्स किसी तरह जैक के एरिया का पता लगा कर वहां अंदादुन फाइरिंग शुरू का देती है यहां एक सोल्जर तो इनके कैविन में मिसाइल ही लॉंच का देता है लेकिन मिसाइल लगने से पहले ही जैक के सारे साथि उस एरिया को छोड़ कर भाग गए थे वहां से भाग कर जैक अपने साथियों को एक नए अबेंडेंट हाउस में लाता है इदे जैक के साथियों को लगता है कि उनका प्लान बिकार हो गया है क्योंकि जैक का चारा एंटोनियो और उसके सोल्जर्स के नजरों में आ गया है मतलब अब जैक फर्जी सोल्जर्स बनकर ख़जाना लूटने नहीं जा पाएगा लेकिन जैक कहता है उसकी चिंदा मत करो मेरे पास इसका भी जुकार है आगे जैक विटनी से बात कहता है जैक कहता है हमें प्लैन को कंटिन्यो रखना पड़ेगा और तुम एंटोनियो के पास चाकर वो स्टाम चुरा कर हमारे पास लाओगी तब विटनी कहती है बासल के ख़जाने को लूटना सच में बहुत ख़दरनाक है एंटोनियो ने मुझे खुद वो ख़जाना दिखाया था उस ख़जाने में इतना पैसा है जितना तुम सोच भी नहीं सकते जैक कहता है तुम्हें एंटोनियो वहां क्यों लेकर गया था तब इधर विटनी के कुछ कहने से पहले ही फावरी दोटती भी जैक के पास आता है दरसल दूसरे कमरे में उनसे मिलने नौरा आई थी नौरा को यहां देखती ही सभी उस पर गंतान लेती है तब नौरा कहती है बहुत अच्छी बात है कि तुम सभी वहां से बचकर निकलने में कामियाब हुए इधर मुझे विटनी को भी सही सलामत देखकर खुशी हो रही है जैक कहता है तुम्हें हमसे क्या चाहिए नौरा कहती है मैं तुम्हारे लिए एक टील लाई हूँ इसके बदले में तुम चोरी के पैसो का आदा हिस्सा मुझे दोगे जैक अंजान पंती वे कहता है कैसी चोरी तब नौरा कमरे में लगी पेंटिंग के पास जाती है और पेंटिंग को हटा कर उसमें से एक ट्रांस्पीटर निकाल दी है इसके जरीए नौरा इनकी सारी बाती सुन रही थी नौरा पिटनी से कह दी है मैं तुम्हारे पती एंटोनियो के सामने तुम्हारा और जैक का अफैस साबित करना चाहती थी इसके ले मैंने तुम पर नजर रखना शुरू किया लेकिन इस खोज में मुझे वो पता चला जो मैंने कभी नहीं सुचा था जब जैक पिटनी को खजानी की चोरी का प्लान बता रहा था तब मैं वहीं चिपी वी थी मैं चाती तो तुमारा ये सारा प्लान उसी वक्ट चापट कर देती लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया उल्टा मैंने एक आत्मी को हैर किया जो हर पर नजर रख रहा था कि तुम लोग सब कुछ प्लान के अकॉर्डिंग कर रहे हो या नहीं अब सब तुम पर है अगर तुम मुझे अपनी टीम में मिला लो तो प्लान के बारे में किसी को पता नहीं चलेगा वही मुझे साथ में ना मिलाने पर सारा प्लान धरा का धरा रह जाएगा जैक कहता है अच्छा अगर मैं तुम्हें यहीं खतम कर दू तो नौरा कहती है तुम मेरे मडर को जादा देनों तक छिपा नहीं पाओगे एक दिन के अंदर ही एंटोनियो को बैदा चल जाएगा कि यह मेरे मडर तुमने किया है और फिर एंटोनियो जर्मन की पूरी सेना तुम्हें पकड़ने में लगा देगा वैसे भी तुम्हारे पास ख़जाने को ढूडने के लिए बस कल तक का समय है तो इसे सुन जैक और उसके साथी हैरान होती है तब नौरा कहती है ओ तो तुमने मिनिस्ट्री का नया मैसिज नहीं पड़ा उस मैसिज के अकॉर्डिंग बसो ही सारा ख़जाना स्विजलेंड भेज दिया जाएगा मतलब जहां ये लोग चोरी के लिए तीन दिन एक्सपेक्ट कर रहे थे वहीं अब इनके पास सरिफ 24 गंडों का वक था चोरी को अंजाम देने के लिए तब इदर जैक नौरा को प्लैन में साथ मिलाने मान जाता है इसे सुन विटनी जैक को अपने साथ दूसरी कमरे में लाती है और कहती है हमें नौरा का विश्वास नहीं करना चाहिए वो कभी भी हमें धुका दे सकती है तब जैक पहस करते वे कहता है मुझे नौरा की वज़ाए तुम पर शक होता है क्योंकि शायद तुम एंटोनियो की साथ मिली वी हो और तुमारे पेट में पल रहा वो बच्चा मेरा नहीं बलकि एंटोनियो का है तो इसे सुन विटनी जैक को थपन मारती है और खुद को वफदार साबित करने के लिए जैक को आरेसाई का स्टैंप देती है इस स्टैंप को विटनी ने एंटोनियो के ड्रॉ से कबका चुरा लिया था स्टैंप देकर विटनी वहाँ से चली जाती है आगे जैरी उस ID की नकल फावरे की नाम से बनाता है वही मैक्स ब्लास्ट रोने वाले बॉम तयार करता है इस वक्त फावरे युनिफॉर्म में जर्मन सोलजर बनने की रहसल कर रहा था वही मासल अपने निशाने को पका करने की प्रैक्टिस में बिजी था अब इने बस तला गाड़ी से उतरने कहता है फिर गाड़ी हतिया कर ये लोग कैम्प के अंदर चले जाते है तब इर रास्ते में का गाड़ गाड़ी रोक कर फावरे से ट्रांसपूर्टिंग की डिटील्स मांगता है तब फावरे कहता है मैं और मेरा साथी ओफिसर यहां जैक नाम के कैदी को ट्रांस्पोर्ट करने आये हैं ये रहे हमारे दस्तावीज तो एक आफिसर पीछे जाकर ट्रक को खोल कर देखता है तो यहां जैक कैदी बनकर आया था और मैक्स फावरे का असिस्टेंट आफिसर बनकर वहीं इदर गाड़ी के नीचे जैक के बाकी ग्रूप मेंबर्स छि में काम्याब होता है कैम के अंदर पहुचकर फावरे गाड़ी का बैक डॉर खोलता है जिससे जैक के बाकी टीम मेंबर्स जो चिपने वे थे वे सभी गाड़ी से बहार निकलते हैं इन सभी ने इदर सोल्जर्स के ड्रेस पहनी भी थी जैक के कहने पर सैरा सायरन टावर प तब फावरे कहता है इसे पकड़ने का ओडर मिस्टर एंटोनियो ने दिया था सरजेंट कहता है इस बारे में मुझे नहीं बता आप दोनों जरा मेरे पीछे आएं ऐसा के कर सरजेंट इन्हें अपने साथ ले चलता है फिस सीन कट होकर एंटोनियो पर शिप्ट होता है एं तुम्हें भिहोश करकर मेरे सास्विजलन ले जाऊंगा अंटोनियो के इतना कहते ही अंटोनियो को उसके सर्जेंट का कॉल आता है कॉल में सर्जेंट अंटोनियो को उसके नए कैदी जैक की इन्फोर्मेशन देता है इसे सुन अंटोनियो कहता है चैक को अपनी नसरों से दूर मत जाने देना, मैं वहीं आ रहा हूँ तभी इधर विटनी के चेहरे के एक्स्प्रेशन के साथ की सीन यहीं एंड होता है फिर हम जेल का क्लॉक टावर देखती है, जिसमें सायरन की आवाज आ रही थी असल में सायरा जबदस्ती क्लॉक टावर की सुपरवाइजर से यह सायरन बचवा रही थी सायरन की आवाज सुनते ही सारे सैनिक बंकर की दरब भागने लगती है इसी बीचे एक सैनिक मैक्स को बॉम प्लांट करते भी देख लिता है और मैक्स से उसके डॉक्यमेंट मांगता है तब मैक्स डॉक्यमेंट निकालने के पहाने कर निकाल कर उस सोलजर को वहीं शूट कर देता है लेकिन सोलजर भी मरते वक्त मैक्स पर फाइरिंग कर देता है जिससे ये दोनों ही मारे जाती है यहां आखरी सांसे लेते बक्त मैक्स अपनी सीक्रिट जलाता है और तभी जील में रखके सारे टाइम बॉम्म्स एके करके ब्लास्ट होने लगती है जिससे खबराकर सारे सोल्जर्स बगेर को सोचे समझे बंकर के अंदर घुश जाती है और तभी जैक ट्रक चला कर उन बंकर्स के दर्वासों को बंद कर देता है फिर सब हो जाने के बाद ये सबी खजाने वाले कमरे में पहुंचती है जहां इटली का सारा खजाना रखा हुआ था एक एक करके ये लोग उस खजाने को ट्रक में लोड करती है तभी इतने में ही वहाँ पर नोरा आ जाती है नोरा के साथ उसके कुछ पर्सनल सोल्जर्स और जॉर्ज आय थे नोरा आखरी पॉइंट पर इन सबी को दुखा देने आय थी फ्लैश बैक में हम देखते हैं कि नोरा ने यहां आने से पहले अपने हस्बंड एंटोनियो का भी कतल कर दिया था और अब विटनी नोरा के हवाली थी विटनी की वज़े से जैक के साथी अपनी अपनी गंस नीचे रख देती है लेकिन नोरा बहुत चलाग थी नोरा उनके गंस नीचे रखने के बावजूद विटनी को नहीं चोड़ती और अपने सोल्जर्स से उन पांचो चोरो को मानने का कमांड देती है अब नोरा के सोल्जर्स जैक के लोगों को नीचे बिठा कर उन पर गोली चलाने ही बाले होती है कि तभी उन सोल्जर्स पर अचानक से खुद गोलियों के पहुचार होती है ये गोलिया आडम के लोगों ने चलाई थी और आडम ने इधर फिसे पार्टीशन टीम को जॉइन कर लिया था यहां लंबी फाइरिंग के बाद जॉच इन पर एक ग्रे नाइट फोर्ट था है जिससे जैक की टीम का ध्यान भटक जाता है और ये सबी खजाना और विटनी को लेकर वहां से निकल जाती है वही जैक सिरिफ इन्हें देखने के अलावा कुछ नहीं कर पाता तब जैक आडम कहता है विटनी हमेशा से तुमारे साथ उसी ने मुझे यहाँ बुलाया था क्योंकि उसे पता था कि तुम कोई घडबर कर दोगी तब जैक आडम से कहता है मुझे पता है वेड़ो को लेकर कहां गए होंगे हमें तुम्हारी गाड़ी से उनका पीछा करना चाहिए एडम कहता है मेरी गाड़ी के चारो पहिए डैमेज हो चुके हैं हम उन्हें कभी नहीं पकड़ सकते तब भी फावरे इस कैम के अंदर कोई चीज देखता है और जैक को इशारा करता है फावरे जैक को अपनी पीछे बुला कर उसे वहीं रखी एटीज की एक रेसिंग का दिखाता है इसे तरह की गाड़ीों को चला कर फावरे कभी रेस जीता करता था आगे फावरे और जैक उस रेसिंग का से पीछा करके आर्मी ट्रक के पास पहुँच जाती है जिसमें विटनी थी उस रख के पीछे चल रही गाड़ी के बरामर में पहुँच कर जैक उसमें कूच जाता है और गाड़ी में बैटे जॉच को मानी लगता है जैक जॉच को मार कर गाड़ी से नीचे गिरा दीता है दूसरे तरफ फावरे अपनी गाड़ी से खजाने वाली गाड़ी में गोली चला रहा था गोली चलाने के वज़े से ड्राइवर का बैलेंस गड़ बड़ा जाता है और गाड़ी सिधा पानी में गे जाती है इदर जैक अपनी गाड़ी को रोकने की कोशिश करता है लेकिन उसकी भी गाड़ी पानी में डूब जाती है तबी वहाँ फावरे आता है फावरे को यगीन नहीं था कि जैक और विटनी पानी में डूबने से बचे होंगे लेकिन तब ही फावरे को दिखता है कि विटनी जैक को खीच कर पानी के पार ला रही थी पानी के बाहर आते ही, ये दोनों एक दूसरे से प्यार का इसहार करती है वहीं फावरे बताता है, पानी उतना भी गहरा नहीं था, हम सारा खसाना फिजे जुटा सकती है तो इसे सुन जैक हैरान होता है, और फिर ये दोनों खुश हो कर पानी की तरफ देखने लगती है जिसके साथ ये मूवी एंड हो जाती है मूवी के एंड सीन में नौरा को जंगल में भटकता हुआ दिखा दी है जिससे पता लगता है कि नौरा की मांसिक हालत बिगड़ गई है तो दोस्तो अगर आपको ये मूवी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सिस्क्राइब करें मिलते हैं ऐसे ही एक और मज़दार वीडियो के साथ तब तब के लिए आप अपना ख्यार रखे